नमस्कार मैं हूँ डॉक्टर अजे भांबी और आप सब का ABC यानि अजे भांबी चैनल में स्वागत हैं हम बताने जा रहे हैं मकर यानि कैप्रिकॉन राशी का फरवरी महिने का भविशपल आपकी राशी से कुछ ग्रहम की स्थिती बहुत अच्छी नहीं है जैसे शनी की स्थिती द्वाव में बहुत अच्छी नहीं है कि स्तिति अभी तौ अच्छी है लेकिन पांच तारी के बाद पून प्र गुरू के स्तिति कफी अच्छी है गुरु जो है वर्शपती जो है आप ही सफल्धा प्राप्त होगे और इस दोरान जो संपरक बनेंगे उन seni भी आपको व्यापक लाव होगा. लेकिन पांच तारिकों जैसे ही मंगल चत्रतभाव में आएगा, उसके बाद में emotional issues crop up हो सकते हैं, domestic issues crop up हो सकते हैं, उनको लेकर कोई जने आ सकती हैं, तो वहाँ पर थोड़ा धहरे और सहयम से इस्तिती को समालने के आवशकता हैं. ऐसे ही आपकी राशी में सूर्य भगवान चल रहे हैं, तो उत्साथ तो आप में बना रहेगा, कमजोर आप पढ़ेंगे नहीं, किसी विस्तिती में आप बहुत आसानी से उसको tackle करने के लिए, आपका जो मनोबल है, उंचा रहेगा, और मित्रों का सहयोग बना रहेगा, रुके क पढ़ने हम रहेंगे, यानि कुछ कारे बनेंगे, उसका हर्ष होगा, लेकिन साथ में कहीं न कहीं आप अठके भी रहेंगे, फसे भी रहेंगे, दरसल जिंदगी ऐसी ही है, हम सब की, कभी-कभी ग्रह अच्छे होते हैं, तो इस्तितियां बहुत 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 हो जाती है तो जैसी जिंदगी होती है, बाई लाच, उस तरह के ग्रह इस्तिति है, इस पे साबधानी यह परतनी है, धन संबंदी मामनों में, साबधानी यह है कि जिन योजनाओं पर आपने काफी इन्वेस्ट किया हुआ है, चाए टाइम इन्वेस्ट किया हो, या इंटलिएंस अब पूर्ण करने का समय आ गया है, तो उनको पूर्ण कर दीजेगा, बजाए कि उसकी वेट कीजेगा कि कोई अच्छा समय आएगा, तब हम करेंगे, उनको करने चाहिए, जो कि ही भरे कारियों से दूर रहना चाहिए, थोड़ा अपना स्वास्त का ध्यान रखना लेटिस अपडेट के लिए बैल के बटन पर जरूर क्लिक करें